Good afternoon class 7th। अब हमारा आज का टॉपिक है कंप्यूटर वायरस, चैप्टर नंबर 9, और ये आपकी बुक का लास्ट चैप्टर है, ठीक है। फिर इस प्रकार से हमारा जो है कंप्यूटर बुक का जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा, सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। बट सिलेबस कंप्लीट होने का मतलब ये नहीं होगा कि आप जो है, अ, बुक को रीड करना या, अ, पढ़ना छोड़ देंगे, है ना। इसमें बहुत सारे वर्क अभी भी बचे हैं, मैं उसको कराऊंगी। पर सबसे पहले हम लोग चैप्टर 9 को पढ़ लेते हैं, कंप्यूटर वायरस है क्या चीज़, ठीक। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप लोगों को वायरस के बारे में पता ही होगा, है ना। क्लास सिक्स में मैं, अ, सुने होंगे या फिफ्थ में कहीं ना कहीं वायरस का बात आप सुने होंगे, ठीक। तो बेसिकली कंप्यूटर वायरस क्या होता है? Computer virus are basically the small softwares program that are design to spread from one computer to another. इसका यूज़ क्यों होता है? कंप्यूटर वायरस क्या होते हैं? एक ऐसे प्रोग्राम होते हैं जिसको हम लोग डिज़ाइन करते हैं ताकि वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में स्प्रेड हो सके, ठीक। Computer virus are the small software program that are design to spread from one computer to another to interface with the computer operation, ठीक। और ये कैसे इंटरफेस होते हैं, कैसे लिंक्ड रहते हैं? To interfere with the computer operation, है ना। ये कैसे इंटरफेयर करते हैं? दूसरे के कंप्यूटर में डालते हैं और दूसरे के काम को डिस्टर्ब कर देते हैं। तो वो डिस्टर्ब करने वाला एलिमेंट क्या है? वायरस है, है ना। दूसरे के काम को ईजी नहीं करता, ना स्मूथ नहीं करता, क्या करता है? प्रॉब्लम क्रिएट करता है, है ना। ये गंदा वायरस है, ठीक है, गंदा प्रोग्राम है, बेकार प्रोग्राम है। कुछ लोग होते हैं ना जैसे डिस्टर्बिंग एलिमेंट, वैसी टाइप का हमारा वायरस है जो हमको डिस्टर्ब करता है, हमारे कंप्यूटर्स के प्रोग्राम को डिस्टर्ब करता है। आ रहा है समझ में? A computer virus can corrupt और डिलीट द इंपॉर्टेंट डाटा। ये क्या करता है? हमारे जो इंपॉर्टेंट डाटा है उसको डिलीट कर देता है। करप्ट कर देना मतलब कुछ पोर्शन को गायब कर देता है ऑन, ऑन योर कंप्यूटर, है ना, हमारे कंप्यूटर का। And, uh, use your emails and some other program to spread itself to other computers, slow down your computers और even erase everything on your hard disk. हमारे कंप्यूटर को स्लो, स्लो डाउन कर देता है, मतलब, अ, स्लो हो जाती है उसकी स्पीड, कभी-कभी हैंग होने लग जाता है, कभी-कभी क्या होता है जो भी हार्ड डिस्क में आपके डाटा सेव होते हैं उस सबको इरेज कर देता है, कभी पार्शियली इरेज कर देता है, आधा मिटा रहेगा आधा नहीं रहेगा ऐसा, या मैसेज को चेंज कर देता है। ये सभी काम कौन करता है? वायरस करता है। और ये यहाँ पे लिखा है स्प्रेड इटसेल्फ, ये वायरस खुद से क्या होते हैं? रिप्लिकेट होते हैं, खुद का कॉपी बनाते जाते हैं, फोटोकॉपी जैसे बनते हैं ना वैसे ही, ठीक है। इसको कोई दूसरा, दूसरे आदमी की ज़रूरत नहीं होती इसको रिप्लिकेट करने के लिए, है ना। तो ये होता है कंप्यूटर वायरस। वायरस के दो टाइप हैं यहाँ पे देखिए, मालवेयर वायरस है, ये दो हैं, एक है इंडिपेंडेंट, दूसरा है नीड्स होस्ट प्रोग्राम। इंडिपेंडेंट मतलब जो खुद से क्या होते हैं, स्प्रेड होते हैं, ठीक। इंडिपेंडेंट में क्या है, वॉर्म्स, स्पाईवेयर, रूट कीट और बहुत सारे और अदर्स ऐसी हैं। एक बार याद रखेंगे, independence malwares are worm, spyware, rootkit और अदर्स। नीड होस्ट प्रोग्राम, और कुछ ऐसे वायरस होते हैं जिसको किसी दूसरे के सहारे क्या होगा, स्प्रेड होने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि ट्रोजन हॉर्स और वायरस। तो वायरस क्या होता है, जिसको कोई होस्ट प्रोग्राम मतलब किसी के ज़रिए वो आता है तभी वो रिप्लिकेट होगा, अपने आप से वो क्रिएट नहीं होता है। लेकिन एक बार अगर आपके सिस्टम में आ गया तब वो क्या हो सकता है, क्रिएट हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है वायरस के बारे में। मालवेयर क्या होता है, दो टाइप के होते हैं, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट में क्या होता है, खुद से रिप्लिकेट होते हैं, जैसे worm, spyware, rootkit, others. और डिपेंडेंट में क्या होता है, नीड द होस्ट प्रोग्राम, मतलब किसी सिस्टम से आएंगे आपके पास, जैसे ट्रोजन हॉर्स है और वायरस है, ठीक। अब हम पढ़ेंगे types of virus. Types of virus में क्या होता है, मालवेयर, ठीक, include the computer virus along with the computer worms, Trojan horse, keyloggers, spyware, adware and other malicious software which can be damage और gain unauthorized access to your computer. तो मालवेयर के साथ साथ बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं, जैसे आपका वॉर्म है, ट्रोजन हॉर्स है, ये सब नाम आपको दिए हैं, ये भी ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो आपके कंप्यूटर को डैमेज करता है और उसकी अथॉरिटी को एक्सेस करता है, ठीक। People often make mistake the discussing the computer virus, they refer to the worm और ट्रोजन हॉर्स एज अ वायरस। ये दोनों को, वॉर्म को और ट्रोजन हॉर्स को वायरस के जैसे लेते हैं, पर ऐसा है क्या? नहीं, ठीक। While the word Trojan worms virus are often use interchangeably, हम लोग बोल भले सकते हैं पर एक्चुअल में वो सेम नहीं होते, थोड़ा थोड़ा इनमें डिफरेंस होता है। They are not exactly same thing, एकदम एग्जैक्टली सेम नहीं होते, पर हालांकि वो सभी वायरस ही हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे डायग्राम करके दिखाया है कैसे कीड़ा मकोड़ा करके, ठीक। Understanding the difference between the, uh, this three can help with the protect to your computer system in better way. तो इसको हम समझने के लिए आगे का टॉपिक पढ़ेंगे कि क्या दिया है, ठीक। यहाँ पे लिखा है understanding the difference between three, इन तीनों के बीच में ट्रोजन, वॉर्म और वायरस के बीच में डिफरेंस को समझने के लिए can help you to protect your computer system in a better way. ये आपके कंप्यूटर सिस्टम में जब आप ट्राई करोगे ना तब आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। पर देखिए ये आपको दिया है ट्रोजन, वायरस और वॉर्म, ये आपको फिलहाल के लिए लोगो दिया है, आप इस लोगो को भी प्रिपेयर करेंगे, है ना। मैं असाइनमेंट में दूंगी तो आपको उसको लिखना भी पड़ेगा, ठीक। आ रहा है समझ में? तो आप इसको साथ साथ बुक रीडिंग भी करते जाइए। तो आज के लिए इतना ही है कि वायरस क्या होता है, इसका डेफिनेशन आपको पढ़ना है और how many types of virus इसको पढ़ना है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक कवर करूँगी बेटा। Okay, bye.